नमस्कार, आप सबको एस्ट्रोलॉजर सक्सेस में स्वागत करते हैं। shukra ki Rashi Parivartan की चर्चा करेंगे। लग्जरी जीवन, प्रेम और जीवन में सुख देने वाला ग्रह शुक्र है। हमारे राशि में मालव्य योग का निर्माण कर रहे हैं। 18 सितंबर 2024 को अपनी राशि में प्रवेश करेंगे, तुला राशि में गोचर करेंगे। वे हमारे जीवन में सुख, समृद्धि, आराम, धन देंगे। इस ये सब शुक्र का कारक तत्व हैं। अब चर्चा करते हैं मेष राशि में क्या प्रभाव पड़ता है। मेष राशि में शुक्र धन भाव का स्वामी, सप्तम भाव के स्वामी होकर अपनी राशि में बैठे हैं। वे स्व राशि में मालव्य योग में निर्माण कर रहे हैं। वैवाहिक जीवन में काफी बदलाव देखने को मिल सकता है। जिनका विवाह नहीं हुआ है उनका भी विवाह हो सकता है। जीवन साथी मन के अनुसार मिल सकता है। जिनका विवाह योग्य है, सुख समृद्धि सबसे वैवाहिक जीवन में जो खटपट हो रहा था वो सब अच्छा चलने लगेगा। एक दूसरे से बनने लगेगी। सामाजिक स्तर में जो कार्य कर रहे हैं उन्हें कला, संगीत, मीडिया में उनको सराहना मिल सकता है। लव लाइफ के लिए बहुत ही अच्छा समय है। पार्टनर के बीच गलतफहमियां दूर होगी। अब चर्चा करते हैं वृष राशि। वृष राशि में शुक्र लग्न भाव के स्वामी छठा भाव अपनी स्व राशि में बैठे हैं। शुक्र की गोचर वृष राशि में अत्यंत शानदार कह सकते हैं। आपके आत्मविश्वास, साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। जो लोग जॉब कर रहे हैं उनके लिए अत्यंत कारगर है। आप से निर्णय लेने की क्षमता बढ़ेगी। जो निर्णय लेंगे वही निर्णय होगा। हो सकता है प्रमोशन भी हो सकता है, आय में वृद्धि होगी, धन आने का स्रोत खुलेंगे। जीवन में कार्य क्षेत्र में मान सम्मान, इज्जत में बढ़ोतरी होगी। संतान से सुख मिलेगा। इन्वेस्टमेंट से धन कमा सकते हैं या आप आकस्मिक धन भी कमा सकते हैं। लाभ प्राप्त होगा। धन भाव प्रबल योग है। अब चर्चा करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि में शुक्र द्वादश भाव के स्वामी होकर पंचम भाव स्वराशि तुला राशि में गोचर कर रहे हैं। इस गोचर के दौरान कार्य क्षेत्र में पदोन्नति हो सकता है। इस गोचर के दौरान आप खुद कुछ एडिटिंग, संगीत, खेल और कुछ मौज मस्ती का काम करते हुए नजर आएंगे। जीवन को एंजॉय करेंगे। आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। खर्च बहुत अधिक बढ़ सकता है, थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है। लाभ भी होगा, धन भी आएगा। इन्वेस्टमेंट अगर पहले से किए हैं तो भविष्य में इस गोचर के दौरान पैसा आएगा। संतान से लाभ होगा। समाज के क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनके लिए सफलता हासिल होगी। वैवाहिक जीवन के लिहाजा से सुख में वृद्धि होगी। अब चर्चा करते हैं।
कर्क राशि में शुक्र लाभ भाव के स्वामी होकर सुख भाव में बैठे हुए हैं। पारिवारिक जीवन के लिए बहुत ही शानदार कहा जा सकता है। इस समय कार्य क्षेत्र में बदलाव आ सकता है। आपकी आय में वृद्धि होगी। जो अपने पूर्वज का व्यापार जो कर रहे हैं, खानदानी व्यापार जो चला रहे हैं, अगर वो व्यापार कर रहे हैं तो उन्हें अधिक लाभ उठाएंगे। अगर आप वाहन खरीदना चाहते हैं तो उनके लिए बहुत ही अच्छा समय है। माँ भी स्वस्थ स्वस्थ रहेगी। अपने कपड़ों पर साफ पर, पर घर की साफ सफाई पर विशेष ध्यान देगी। किसी से प्यार करते हैं उनसे अपना बड़ा भाई या माँ से मुलाकात करवा सकते हैं। आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। अब चर्चा करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि में शुक्र दशम भाव के स्वामी तृतीय भाव में बैठे हैं। स्त्री की सुख की इच्छा पनपेगी और कार्य क्षेत्र के मित्र से भी लाभ होगा। एक तरफ से कह सकते हैं कि शुक्र सप्तम दृष्टि से नवम भाव को देखते हैं। अगर आप धर्म का काम करते हैं तो पूजा पाठ करते हैं या आपकी धार्मिक यात्रा भी कर सकते हैं। इसे विशेष लाभ होगा, भाग्य प्रबल होगा, ईश्वर का आशीर्वाद मिलेगा, मित्र से भी लाभ होगा, कार्य क्षेत्र में धन अर्जित करेंगे, व्यापार से भी धन अर्जित करेंगे, संतान से सहयोग होगा। सिंह राशि वाले के जीवन में थोड़ा बदलाव हो सकता है। इस अवधि में धन संचय कर पाएंगे। कन्या राशि। कन्या राशि में शुक्र गोचर विशेष स्थितियां लेकर आया है। कन्या राशि में शुक्र नवम भाव के स्वामी धन भाव में बैठेंगे। धन संबंधी समस्या जल्दी ही हल होगी। आपका सुख समृद्धि मिलेगी। भाग्य प्रबल होगा। जितना अधिक मेहनत करेंगे परिणामस्वरूप अच्छे अच्छे रिजल्ट आएंगे। अधिक पैसा कमा सकते हैं। हमेशा बचत के बारे में चिंता रहेगी। व्यापार में एकाएक परिवर्तन हो सकता है। व्यापार में स्थितियां बदल सकती हैं। वैवाहिक जीवन शानदार होगी। सुख समृद्धि बढ़ेगी। आर्थिक स्थितियां बेहतर होंगी। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। तुला राशि। तुला राशि में शुक्र अष्टम भाव के स्वामी लग्न भाव में बैठे हैं। शुक्र का यह गोचर के दौरान कुछ आप रचनात्मक कार्य कौशलता बढ़ेगी। एडिटिंग के क्षेत्र बहुत ही अच्छा काम कर सकते हैं। आप स्किल में बढ़ोतरी होगी। आप रचनात्मक कार्य कुछ भी निर्माण कर सकते हैं। कला कौशल में वृद्धि होगी। कह सकते हैं कि वैवाहिक जीवन के लिए रोमांस के लिए बहुत ही अच्छा कह सकते हैं। पार्टनर और ससुराल से भी संबंध सुधरेगी। ससुराल से भी धन आ सकता है। इन्वेस्टमेंट अगर पहले से आप किए हैं तो अधिक आकस्मिक धन लाभ होगा, हो सकता है। संतान से सुख सुविधा बढ़ेगी। संतान से सुख होगा। अब चर्चा करते हैं।
वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि में शुक्र सप्तम भाव के स्वामी व्यय भाव में स्व राशि में बैठे हैं। वृश्चिक राशि में शुक्र का यह गोचर मिला हुआ, मिला जुला परिणाम लेकर आए हैं। इस दौरान जो दूसरे देश या जॉब कर रहे हैं या करना चाहते हैं, उनके लिए यह महीना जॉब लग सकता है। वैवाहिक जीवन के लिहाजा से वैवाहिक जीवन अति सुंदर होगा। लव रिलेशन भी अच्छे होंगे, उनके रिश्ते शानदार रहेगी। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। स्वास्थ्य में समस्या आती जाती रहेगी। कार्य क्षेत्र में कोई भी काम आप कर रहे हैं, उनके लिए भी अच्छा समय है। आप अपने विरोधियों परेशान कर सकते हैं। आय बिना काम का हो सकता है। स्वास्थ्य और बीमारी कंपटीशन आपकी जीत होगी। विरोधियों से भी आपकी जीत होगी। थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है खर्चे पर, खर्चा बढ़ सकता है। अब चर्चा करते हैं धनु राशि में शुक्र छठा घर के स्वामी होकर लाभ भाव में गोचर करने वाले हैं। इस अवधि में धन लाभ का भिन्न भिन्न स्रोत खुलेंगे। अगर आप इन्वेस्टमेंट किए हैं, उससे भी आपको धन लाभ होने की संभावना है। जो विद्यार्थी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करें, उन्हें भी इस माह सफलता मिलेगा। अगर शुक्र को गोचर में रिजल्ट आ रहा है तो अच्छा आएगा, अपनी राशि में है। पैसों से जुड़ी समस्या का समाधान होगा। अगर आप किसी कर्ज लिए हैं तो उसे भी चुकाने का सोच सकते हैं। आपकी कमाई में एकाएक आय का स्रोत खुलेंगे। पैसे से संबंध अच्छे होंगे। शुक्र की यह राशि परिवर्तन आपके लिए रोमांस भी भरा रहेगा। अब चर्चा करते हैं मकर राशि। मकर राशि में शुक्र यह परिवर्तन मालव्य योग का निर्माण कर रहा है। मकर राशि में शुक्र दसम भाव और पंचम भाव के स्वामी होकर दसम भाव में बैठे हैं। अपने काम पे ईमानदार रहें। कार्य क्षेत्र में आपका चरित्र के प्रति सावधान रहें। इस दौरान असावधानी की वजह से पार्टनर दुख को दुखी कर सकते हैं। स्वास्थ्य के लिए मिला जुला समय है। सहयोगियों से विशेष सावधान रहें। मकर राशि वाले सुख में वृद्धि होगी। भूमि रिलेटेड संपत्ति खरीद सकते हैं। आकस्मिक धन लाभ भी हो सकता है। यात्रा करने से परहेज रखें। अब चर्चा करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि में शुक्र सुख भाव का स्वामी नवम भाव में बैठे हैं। इस दौरान आपका भाग प्रबल होगा। आपके घर में सुख समृद्धि ऐश्वर्य होगा। जितना धार्मिक यात्रा करेंगे, धर्म रिलेटेड कार्य करेंगे, उससे धन में वृद्धि होगी। कुंभ राशि वाले जातक को विशेष फल ईश्वर का आशीर्वाद मिलेगा। आपका कर्म से धन आएगा। कार्य क्षेत्र में थोड़ा छोटी छोटी यात्रा भी करनी पड़ सकती है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। गाड़ी खरीदने का अच्छा समय है। इस गोचर में के दौरान आपको आराम मिलेगा। अब चर्चा करते हैं मीन राशि। मीन राशि के स्वामी शुक्र की गोचर में तृतीय भाव के स्वामी अष्टम भाव में स्व राशि में बैठे हैं। कार्य क्षेत्र में वर्कलोड बढ़ सकता है, जिसकी वजह से परिश्रम अधिक करना पड़ सकता है। कानून की लड़ाई झगड़ा में ना पड़े, समस्या आ सकती है। व्यापार में अधिक मेहनत करने से ही फल प्राप्त होगा। लव रिलेशन की बातें करें तो पार्टनर से शादी भी कर सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकता है। वैवाहिक जीवन के लिहाजा से थोड़ा समस्या आ सकती है। रव रव लव रिलेशन में पार्टनर से अच्छे संबंध रहेंगे। धन्यवाद।